सीएम गहलोत आज शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर देवस्थान विभाग की बैठक लेंगे। मंदिर माफी, जमीनों, कोरोना के बाद मंदिरों के हालात और विभाग के अधीन मंदिर के जीर्णोद्धार सहित विभागों से जुड़े तमाम बिंदुओं पर सीएम चर्चा करेंगे। सचिवालय में एसीएस को आज कार्यालय खोलने के निर्देश हैं और देवस्थान विभाग के एडिशनल कमिश्नर उदयपुर से जुड़ेंगी। सहायक आयुक्त अपने मुख्यालय के वीसी रूम से जुड़ेंगे। सभी संबंधित अधिकारियों को आज अवकाश नहीं मिलेगा। आयुक्त ऑफिस भी सुबह 10 बजे से आज खुलेगा। प्रमुख सचिव सचिवालय से जुड़ेंगे तो देवस्थान विभाग की आज बैठक लेंगे सीएम Ashok gehlot. मंदिर के जीर्णोद्धार सहित विभिन्न मुद्दे जैसे कोरोना के बाद मंदिरों के हालात, उनको लेकर चर्चा करेंगे। तमाम अधिकारियों से फीडबैक लेंगे। आज किसी को अवकाश नहीं मिलेगा। विभाग से जुड़े तमाम बिंदुओं पर चर्चा होगी। अधिक जानकारी के लिए सहयोगी पिंटू सिंह नरुका हमारे साथ फिलहाल जुड़ चुके हैं। पिंटू, देखिए, लगातार समीक्षा बैठकें मुख्यमंत्री Ashok gehlot लेते आए हैं। इसी कड़ी में आज देवस्थान विभाग की बैठक, क्या कुछ जानकारी?
देखिए मनीषा, मुख्यमंत्री Ashok gehlot पिछले कुछ दिनों से लगातार जो तमाम विभाग है उनकी विभागवार समीक्षा बैठक कर रहे हैं, उनके कामकाज का समीक्षा कर रहे हैं और आवश्यक दिशा निर्देश जो तमाम अधिकारी उनको दे रहे हैं। इसी में आज देवस्थान विभाग की समीक्षा बैठक बुलाई गई है और शाम पांच बजे ये सीएमआर में वीसी के जरिए समीक्षा बैठक होगी और जो तमाम जो देवस्थान विभाग के जो अधिकारी हैं वो वीसी के जरिए इस बैठक से जुड़ेंगे।
हम्म।
खासतौर पर इस बैठक में जो चर्चा होगी मनीषा, वो जो देवस्थान विभाग में जो मंदिर माफी की जमीन है, कोरोना के बाद में जो मंदिर अब खुले हैं उन मंदिरों की क्या स्थिति है और जो देवस्थान विभाग के अधीन जो मंदिर आते हैं उनके जीर्णोद्धार की क्या स्थिति, इन तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा होगी।
जी।
साथ ही जो, जो ये जो इस विभाग के अधीन जो मंदिर आते हैं उसमें पुजारियों के जो वेतन भत्ते हैं, वो जो इस धार्मिक स्थल है उनके विकास से संबंधित इस बैठक में चर्चा होगी कि पिछले दिनों जिस प्रकार से कई ऐसे मामले आए हैं कि जो मंदिर माफी की जमीन है उनमें अतिक्रमण का एक बड़ा मामला होता है और वो किस प्रकार से मंदिर माफी की जमीन को किस प्रकार से जो अतिक्रमण के मामले उनका निपटारा किया जाए।
हम्म।
काफी सारे विवाद मंदिर माफी की जमीन को लेकर प्रदेश भर में है। ऐसी स्थिति में उनका भी निपटारण हो तो उन तमाम चीजों को लेकर भी चर्चा होगी। कोरोना के बाद में मंदिरों की क्या स्थिति है, मंदिरों को किस प्रकार से सरकार के सहयोग की स्थिति है और किस प्रकार से जो बड़े मंदिर हैं वो उनको खोला जा रहा है और किस प्रकार से खोला जाए, उन तमाम मुद्दों को लेकर भी चर्चा होगी। साथ ही जो पुजारी हैं उनके वेतन भत्तों को लेकर लगातार मांग रही है कि जो पुजारी जो देवस्थान विभाग के अधीन जो मंदिर आते हैं, बड़े मंदिर आते हैं, उनमें पुजारी जो वहां पर सेवा पूजा करते हैं उनके वेतन भत्तों को लेकर भी इस समीक्षा बैठक में चर्चा होगी।
हम्म। जी।
और साथ भी जो मुख्यमंत्री Ashok gehlot हैं वो हमेशा इस विभाग के माध्यम से जो खूब सारी जो ऐसी योजनाएं लेकर आते हैं, ऐसी जो धार्मिक योजनाएं लेकर आते हैं, चाहे वो तीर्थ की योजना हो कि जो तीर्थ तीर्थ के लिए जो बुजुर्गों को भेजा जाता है उनकी क्या स्थिति है, जो बजट के दौरान ही देवस्थान विभाग के में जो घोषणाएं की गई थी उन उन पर क्या इम्प्लीमेंट हुआ, उन तमाम चीजों को लेकर आज इस समीक्षा बैठक में चर्चा होगी।
हम्म। हम्म।
मुख्यमंत्री Ashok gehlot अधिकारियों से चर्चा करेंगे कि जो घोषणा पत्र में भी जो घोषणाएं की गई थी उनमें अब तक देवस्थान विभाग में कितना काम किया गया है, बजट में जो घोषणाएं थी वो कितनी पूरी हुई या नहीं हुई है, और खासतौर पर अभी कोरोना के बाद में स्थिति थोड़ी जो है मंदिरों की बिगड़ी है, जो बड़े मंदिर है Rajasthan के वो अभी तक भी नहीं खुल पाए।
हम्म।
ऐसी स्थिति में क्या उनको किस प्रकार से खोला जाए, क्या जो क्राइटेरिया है वो तय किया जाए और राहत मिले जो, ताकि श्रद्धालु भी वहां जा सके और मंदिर में जो जो ट्रस्टी हैं, जो मंदिरों को जो संचालक है उनको भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो।
हम्म। हम्म।
इन तमाम चीजों को लेकर चर्चा होगी। लेकिन खासतौर पर आज इस समीक्षा बैठक में जो चर्चा होगी मनीषा, वो चार बड़े मुद्दे हैं।
जी।
एक, मंदिर माफी की जमीन से संबंधित मुद्दों पर चर्चा, क्योंकि ये खूब सारे ऐसे मामले प्रदेश भर में जो मंदिर माफी की जमीन से जुड़े कई विवाद सामने आते हैं, उनको लेकर भी मुख्यमंत्री Ashok gehlot पूरी स्थिति की समीक्षा करेंगे।
हम्म। हम्म।
साथ ही कोरोना काल में अब मंदिरों की खुलने की क्या स्थिति है, किस प्रकार से खोला जाए, क्या उनकी स्थिति है, साथ ही जो बड़े मंदिर हैं जो देवस्थान विभाग के अधीन आते हैं उनके जीर्णोद्धार को लेकर किस प्रकार से विभाग उनका जीर्णोद्धार करवा रहा है, क्या स्थिति है, और जो ये जो पुजारी होते हैं इनके वेतन भत्तों को लेकर क्या स्थिति, इन तमाम चीजों को लेकर आज इस समीक्षा बैठक में चर्चा होगी और मुख्यमंत्री Ashok gehlot आवश्यक दिशा निर्देश देंगे। साथ ही मुख्यमंत्री Ashok gehlot देवस्थान विभाग के माध्यम से प्रदेश के जो वृद्ध जन हैं उनको जो तीर्थ यात्रा की सौगात देते हैं उनको लेकर भी कि किस प्रकार से देवस्थान विभाग के माध्यम से और भी ज्यादा लोगों को सौगात दी जाए, उन तमाम चीजों को लेकर भी चर्चा होगी।
जी। हम्म।
और जो विभाग के जो आला अधिकारी हैं वो वीसी के जरिए इस समीक्षा बैठक से जुड़ेंगे। जो जिलों के देवस्थान विभाग के अधिकारी हैं वो भी वीसी से जुड़ेंगे और वन टू वन कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री Ashok gehlot सबसे जो जिलों की स्थिति है उनको लेकर संवाद करेंगे। जी मनीषा।
बिल्कुल पिंटू, बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी साझा करने के लिए आपका। तो हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े और शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर ये जो बैठक है वो शुरू होगी। वीसी के जरिए देवस्थान विभाग की समीक्षा बैठक मुख्यमंत्री Ashok gehlot करेंगे। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, तुरंत हाजिर होंगे। आप देखते रहिए A1TV।